टो आप सब्सक्राइब करने हैं हमारे पाँच प्रिशन की सीरिज्ज जो हम पहले करते थे और बीच में कुछ रीजन से मैंने ड्रॉप करते थी तो आज तीन दिसमबर है आज का आपके जो 5 प्रिशन है यह मैं आपके सामने ला रही हो कोशिश करना इन्हें सौल्फ करो पहले खुद से कुशिश करना और टाइप मैं इसलिए नहीं किया है क्योंकि मुझे टाइप से जादा अपने राइटिंग में लिखना जादा फीजिबल लगा और टाइम भी कम लगा ठीक है चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो छोटी ही बनानी है फॉस्ट कोश्चन है गान के दृष्टी से सामगीतों को कितने भागों में विभक्त किया गया है सामगीत यानि आपे वेदों से वर्णन पूछा गया है सामवेद के बारे में पूछा है और कितने भागों में विभक्त किया है तो आंसर है इसका पांच सेकिंड है पार्ष्व देव ने शुरुदियों के कितने नामों का उलेख किया है ठीक है तो इनने किया है 22,45 या फिर 66 आंसर है 66 नेक्स्ट है वर्णों की संख्या कितनी बताई गई है वर्ण हम सबने पढ़े हुए है तो आंसर आई थिंक सबको पताऊना चाहिए यह उत्तर है 4 कौन कौन से है यह आप कमेंट बॉक्स से बताई है ठीक है और नक्स्ट कॉश्चन है परखाट शब्द से क्या आप फ्राय है तो इस तरह की टर्मिनोलोजी है जो आपको पताऊनी चाहिए और इसका शब्द का क्या अलत होगा अतिमंद्र मंद्र तार या अतितार तो उत्तर है इसका अतिमंद्र या तब एक तो मंद्र होगा एक मद्य होता है एक तार होता है लेकिन मंदर में भी एक अते मंदर होगा तो वो है परखाद लास्ट क्वेशन है हमारा अल्दमागदी क्या है अल्दमागदी मैंने गीती के बारे में अपने कुछ वीडियो से बहुत अच्छी तरह अलाबरेट किया है तो अगर आपने प्रिवेश वीडियो देखी है तो आपको इसमें कोई confusion नहीं होगा लेकिन अभी भी आपने नहीं बढ़ा है तो आप इसे जाके पढ़ सकते हो ठीक है यह क्या है अलाब की एक शैली है ख्याल की शैली है प्रवन की शैली है या फिर यह गीती की शैली है आं कि अभी कोई भी कोशन आजाता है तो इतली साबको पढ़ा हुआ होगा थैंक यू सो मच पूर वाचिंग दी वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक चरूर कीजे थैंक यू